नमस्कार, आपका स्वागत है Man ki Awaj News में। आइए हम ले चलते हैं आपको जिला मुख्यालय, जहां पर मुख्य चिकित्सालय सिरोही में वैक्सीनेशन का कार्य शुरू हो चुका है। आपको बता दें कि पूरे देश भर में जो कोरोना का संक्रमण चल रहा था, उससे निजात पाते हुए पिछले हफ्ते ही वैक्सीनेशन का ट्रायल चेक किया गया था और इसी के तहत आज जिला स्तर पर वैक्सीनेशन शुरू हो गया। शनिवार सुबह से ही तैयारियां जोरों पर थी। जिला कलेक्टर भगवती प्रसाद ने बताया कि जिले में तीन जगह पर वैक्सीनेशन किया जाएगा। जिला मुख्यालय जो अस्पताल है वहाँ, शिवगंज सीएचसी सेंटर और शहरी स्वास्थ्य केंद्र आबू रोड में किया गया। सीएमएचओ डॉक्टर राजेश कुमार ने बताया कि प्रथम चरण में स्वास्थ्य कर्मियों को वैक्सीनेशन दी जा रही है और उसके बाद में आगे जिस जिस तरह से प्रोग्राम है उस तरह से वैक्सीनेशन दी जाएगी। और वैक्सीनेशन में किसी तरह की साइड इफ़ेक्ट या इस तरह की बाधा से दूर रहने के लिए फिजिशियन व एनेस्थीसिया डॉक्टर और दूसरे डॉक्टर हमेशा जगह पर उपस्थित रहेंगे और उन मरीज की देखरेख अस्पताल स्तर पर ही की जाएगी। लेकिन इन बातों को सिर्फ संभावना ही बताया गया, किसी तरह का कोई साइड इफ़ेक्ट नज़र नहीं आया। बावजूद इसके उन मरीजों को सभी को मास्क लगाना है, दो गज की दूरी रखनी है और अपने हाथों को भी धोना है और उन सभी चीज़ों का पालन करना है जो पहले हम कोरोना से बचने के लिए करते थे। प्रथम चरण में चिकित्सकों को दिया गया है, दूसरे चरण में जो फ्रंटलाइन वर्कर हैं उनको दिया जाएगा, तीसरे चरण में 50 वर्ष की उम्र के लोगों को दिया जाएगा और चौथे चरण में दूसरी बीमारियों से ग्रसित लोगों को भी वैक्सीनेशन दिया जाएगा। सीएमएचओ डॉक्टर राजेश कुमार ने बताया कि अभी 4210 वैक्सीनेशन हमारे पास अवेलेबल है, जिसमें हमने आज तीनों सेंटर को मिलाकर एक सौ सत्तानवे लोगों को वैक्सीन के टीके लगाए हैं और दूसरी अवेलेबल रहेंगे। वैक्सीनेशन के इस ऐतिहासिक मौके पर जिला कलेक्टर, सीएमएचओ, पीएमओ और उनके साथ साथ पूरे ज़िले की जो जिला मुख्यालय की टीम थी डॉक्टर्स की, वो सारी उपस्थित रही, कर्मचारी भी उपस्थित रहे और इस ऐतिहासिक क्षण को बड़ा यादगार बनाया और सभी को टीके लगाकर एक नई शुरुआत की है पूरे ज़िले में। हम आप सभी को भी सुरक्षित रहने का याद दिलाते हुए मास्क पहनना, हाथ धोना, दो गज दूरी बनाए रखना और सैनिटाइज यूज़ करना ज़रूरी है। हाथ जोड़कर आग्रह करते हैं और वैक्सीनेशन शुरू हो चुकी है, लेकिन सुरक्षा व्यवस्था ज़रूर रखें, सारी तैयारियां ज़रूर रखें जो पहले करते थे। धन्यवाद।